नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक है वह बेहद दिलचस्प है। वह हमारे आपके नाम से जुड़ा हुआ मामला जैसा होता है वैसा ही टॉपिक है। लेकिन उस टॉपिक पर चलने से पहले मैं आपके साथ एक छोटी सी कहानी शेयर करना चाहूँगा। आपने अंग्रेजी साहित्य के मूर्धन्य रचनाकार विलियम शेक्सपियर का नाम तो सुना ही होगा। उनका एक प्ले है जिसका नाम है रोमियो जूलियट। उसमें जूलियट एक एक्ट्रेस होती है, कैरेक्टर होता है जो तेरह वर्ष की अवस्था की होती है। एक दिन क्या होता है कि जूलियट काफ़ी विचार करते रहती है और अपने नाम के बारे में काफ़ी विचार करती है। फिर जब उसके नाम के बारे में वो सोचती है, बहुत सोचने के बाद, चिंतन मनन करने के बाद उसके मन में एक ख्यालात आता है और फिर वह एक डायलॉग बोलती है। विलियम शेक्सपियर ने बड़ी खूबसूरती से उसे लिखा है और वह कहती है, what is in a name, यानी कि नाम में क्या रखा है। आपने हमने काफ़ी इसको सुना भी होगा। तो जूलियट फिर कहती है, सोचती है उस डायलॉग को कि यदि गुलाब का जो पुष्प है, यदि गुलाब का पुष्प का नाम बदल दिया जाए, उसे किसी और नाम से पुकारा जाए, तो क्या वह गुलाब खुशबू देना, सुगंध देना बंद कर देगी? नहीं ना। यदि किसी और नाम से भी उसे पुकारते हैं, इसके बावजूद भी गुलाब की जो अपनी खासियत है वह बरकरार रखेगा। इसी तरह से आप कृष्ण लीला में भी एक चीज पढ़ते होंगे और यह वहां पर एक प्रसंग आता है जब कृष्ण एक बार चाहते हैं कि वह अपनी जो पूरी स्वजन के साथ मथुरा और वृंदावन का क्षेत्र छोड़ करके द्वारका में बस जाएं, तो वहां पर फिर उसे बलराम कहते हैं कि यदि तुम यह जगह छोड़ते हो कृष्ण, तो लोग तुम्हें रणछोड़ दास कहेंगे। तो कृष्ण भी यही जवाब देते हैं कि नाम में क्या रखा है, यदि लोग मुझे रणछोड़ दास कहते हैं और मुझे लगेगा कि मुझे ही पुकार रहे हैं तो मैं प्यार से ही उत्तर दूंगा। तो यही हमारा टॉपिक है। कई बार शाहरुख खान के फिल्मों में भी आपने यह देखा होगा कि नाम में क्या रखा होगा, लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है यह यही बताता है कि नाम में ही सब कुछ रखा हुआ है, क्योंकि नाम पर ही विवाद छिड़ा हुआ है। और नाम यहाँ पर किसी व्यक्ति का नहीं है, किसी संस्था का नहीं है या किसी एक छोटे से क्षेत्र का नहीं है, बल्कि नाम यहाँ पूरे हमारे प्यारे देश का नाम है। तो उसको लेकर के बातें चल पड़ी है और इस पर हम डिटेल से चर्चा करेंगे। यहाँ के संवैधानिक पहलू क्या कहते हैं, कानूनी पहलू क्या कहते हैं, उसको हम देखेंगे। सरकार की तरफ से आधिकारिक बयान क्या आया है इसको देखेंगे। क्या परिवर्तन करने की बात की जा रही है, विपक्ष क्या कहता है, व्यवहारिकता के लिए कहां तक ये सही होगा, इन सभी मुद्दों पर हम विचार करेंगे। टॉपिक देखिए, क्या देश का नाम India से होगा भारत? यानी कि कहीं ना कहीं आप टॉपिक देख करके ही समझ गए होंगे कि अभी चर्चा में क्यों बना हुआ है।
यहाँ पर बात की जा रही है कि India के जगह पर क्या भारत शब्द ही अब देश के नाम के लिए प्रयोग किया जाएगा। उससे पहले आपके लिए Sanskriti IAS की तरफ से एक सूचना है, नया फाउंडेशन बैच जो है वह स्टार्ट हो रहा है, जिसमें प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही सेगमेंट की पढ़ाई कराई जाएगी। तीन अक्टूबर तारीख तय किया गया है और दोपहर के तीन बजे इसका समय रखा गया है। यह ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है। शिक्षकों की टीम आप देख ही रहे हैं। इस संबंध में यदि आपको विशेष जानकारी चाहिए तो आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या Sanskriti IAS के वेबसाइट पर भी कांटेक्ट करके विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने टॉपिक की ओर। यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं कि चर्चा में क्यों है। जैसा कि आप देख रहे हैं, India and Bharat interchangeable can be used in official invitation says legal expert. तो हम जैसा कि पहले मैंने कहा कि लीगल एक्सपर्ट क्या कहते हैं इसको लेकर के, क्या भारत बोलने की जगह India बोल सकते हैं, India बोलने की जगह भारत बोल सकते हैं, इंटरचेंज हो सकता है क्या, या केवल एक ही शब्द आधिकारिक तौर पर लिया जाए, सिर्फ भारत ही आधिकारिक तौर पर इस्तेमाल किया जाए, तो फिर क्या संविधान में संशोधन करने की आवश्यकता होगी? और संविधान में संशोधन की आवश्यकता होगी तो वह कौन सा अनुच्छेद होगा जहां पर काम करने की जरूरत होगी, इसको लेकर के कहा गया है। India को छोड़ क्या अब देश का नाम केवल भारत कर दिया गया है? यहाँ पर केवल शब्द पर ध्यान देना है। यदि केवल शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो निश्चित तौर पर फिर यहाँ पर विधि विशेषज्ञ का कहना है कि आपको संविधान में परिवर्तन करना पड़ेगा। तो इन सब चीजों पर हम डिटेल से बातें करेंगे। सबसे पहले जानना यह जरूरी है कि आखिर मुद्दा चल कहाँ से पड़ा है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज़ादी के बाद से यदि मैं कहूं तो सबसे बड़ा आयोजन भारत में होने वाला है और वह भारत जो है जी ट्वेंटी देशों का मेजबानी करने वाला है। यहाँ सम्मेलन होने वाला है आठ से दस सितंबर के बीच, आप जानते हैं यह प्रस्तावित है। अब देखिए यहाँ पर जब आठ से दस सितंबर के बीच जी ट्वेंटी का सम्मेलन होने वाला है, दुनिया भर के लीडर जो है बड़े-बड़े यहाँ भारत आ रहे हैं। उसी बीच क्या है कि राष्ट्रपति उनको डिनर देंगे, तो राष्ट्रपति के डिनर अगर नेताओं को देते हैं तो वहाँ आमंत्रण पत्र भेजा जाता है उनको। अब उस आमंत्रण पत्र में जिस तरह से लिखा हुआ है वहीं पर आकर के विवाद फंसा है। On the occasion of G twenty summit, तो यहाँ से मुद्दा समझ गए कि जी ट्वेंटी समिट के संदर्भ में कुछ बातें हैं। यहाँ पर जो आमंत्रण दिया गया, देखिए द प्रेसिडेंट ऑफ भारत, यहाँ पर द प्रेसिडेंट ऑफ India इस्तेमाल में होता था और इस बार यहाँ पर सरकार ने जो जारी किया वह द प्रेसिडेंट ऑफ भारत था। और यहीं पर आकर के मामला फंसा, सभी की नज़र यहाँ अचानक से चली गई कि क्या सरकार आधिकारिक तौर पर India शब्द को रिप्लेस करके भारत शब्द देश के नाम के लिए इस्तेमाल करने वाली है। यहाँ पर जाकर के विवाद उत्पन्न हो जाता है, तरह-तरह के बयान यहाँ फिर आने लग जाते हैं। यह मामला थमा भी नहीं था कि एक और बुकलेट जारी हो गया और एक और बुकलेट जारी हुआ, वह भारत के नाम से जारी हुआ। ठीक है, यह बुकलेट जो है इसमें यह बताया गया है कि पीएम नरेंद्र मोदी जो है इंडोनेशिया में होने वाले जो आसियान सम्मेलन होगा उसमें जो जाएंगे उससे जुड़ी हुई बातें इसमें बताई गई है। अब इस बुकलेट में क्या कहा गया है इसे देख लीजिए। यहाँ visit of the prime minister of Bharat, देखा आपने, ध्यान से देखना है। यहां पर जब डिनर के लिए इनविटेशन गया था, द प्रेसिडेंट ऑफ भारत, पहले India इस्तेमाल होता था लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ भारत यहां भी लिखा हुआ है और इस बुकलेट में वहां पर प्रेसिडेंट के लिए लिखा हुआ था visit of the prime minister of Bharat, और यहां पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए लिखा हुआ है, भारत शब्द का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, अब यहां पर जब मेजबानी जी ट्वेंटी जैसा बड़ा सम्मेलन होने वाला है तब भी भारत शब्द इस्तेमाल किया गया है। देश से बाहर जब India आसियान का सम्मेलन होने वाला है वहां पर भी भारत शब्द का इस्तेमाल किया गया है। तो यह अपने आप में इस बात का पुख्त करता है, तर्क देता है क्या सरकार इस तरफ आगे कुछ बढ़ने वाली है। अब यहां पर आप जानते हैं कि संसद का विशेष सत्र बुलाया गया है। ठीक है, अब संसद का पांच दिवसीय विशेष सत्र बुलाया गया है और सरकार ने एजेंडा अभी तक नहीं बताया है, तो तरह-तरह की बातें चलती रही है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि एक देश एक चुनाव के लिए समिति भी बना दिया गया, रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में एक समिति बना दी गई है। तो यह बात भी चल पड़ी है कि क्या एक देश एक चुनाव को लेकर के विशेष सत्र में सरकार चर्चा करने वाली है। यहाँ पर अब यह मुद्दा भी आ गया है कि क्या सरकार यह चाह रही है कि आधिकारिक तौर पर India शब्द प्रयोग ना किया जाए अपने देश के नाम के लिए और भारत शब्द का इस्तेमाल किया जाए। तो क्या विशेष सत्र में सरकार इस मुद्दे पर चर्चा करने वाली है? तरह तरह की बातें उभर करके सामने आ रही है, क्योंकि सरकार ने अभी तक आधिकारिक रूप से कुछ नहीं कहा है। हालांकि केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जो है ट्वीट करके इसकी जानकारी दिए हैं और गिरिराज सिंह वह भी केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने भी अपने ट्विटर अकाउंट से ये दिया है। और यह जो आप देख रहे हैं जो कि बुकलेट जारी किया गया है, यह बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता है संबित पात्रा, उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से इसकी जानकारी दी है। तो सरकार के तरफ से और पार्टी के जो नेता हैं, जो केंद्र में पार्टी में हैं लोग, उनके तरफ से जब इस तरह की चीजें आ रही है, आधिकारिक तौर पर ट्वीट किया जा रहा है, तब जाकर के कहीं न कहीं विवाद उत्पन्न इस पर होना था, क्योंकि सरकार ने अभी तक बहुत स्पष्ट रूप से इस पर कुछ नहीं बताया है। राष्ट्रपति के यहाँ से भी अभी तक कोई ठोस मैसेज इस पर नहीं आया है, इसीलिए जो अफवाहों का बाजार है इस बात को लेकर के कहीं न कहीं गर्म बना हुआ है। विपक्षी दल अलग कुछ अपना आरोप लगा रहे हैं। विपक्षी दल का आप जानते हैं एक गठबंधन अभी तैयार हुआ है और उस गठबंधन का नाम क्या दिया गया है, India. ठीक है, ये इस तरह से लिखा गया है, India इस तरह से विपक्षी दल का गठबंधन है। तो विपक्षी दल कह रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है, सत्ता में जो लोग हैं, उनको India शब्द से ही परहेज है, वह India शब्द नहीं बोलना चाहते क्योंकि हमारे गठबंधन का नाम है, इसलिए वो भारत इस्तेमाल कर रहे हैं। और जहां-जहां India शब्द देश के लिए इस्तेमाल होता था वह भारत इस्तेमाल करने की योजना बना रहे हैं। यह इनका एक तरह का आरोप भी है। यहीं पर अगर देखेंगे बाकी सभी लोग, जैसे क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग, वो तो कह रहे हैं कि अभी जो आगामी वर्ल्ड कप होने वाला है, वह कह रहे हैं कि बीसीसीआई।
से अनुरोध कर रहे हैं कि आप जो है क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को भी उसके नाम में भी जो India आता है उसको भी चेंज करके भारत रख लीजिए। तो तरह तरह की बातें अभी आ रही है। अब यह सब जो मुद्दा है यह क्या है? करंट अफेयर्स है। ठीक है, आप कहते रहते हैं करंट अफेयर्स क्या होता है, यहां तक करंट अफेयर्स है। अब हम यहां से आगे चलेंगे अपनी एक नई यात्रा पे। नई यात्रा कहने का मतलब है सबसे पहले जो ये मामला आ रहा है India भारत, तो सबसे पहले हम समझेंगे कि इसका मतलब क्या है, ये भारत शब्द जो है यह कहाँ से आता है, सबसे पहले हम इस पर विचार करते हैं। देखिए, भारत शब्द की यदि इतिहास पर आप जाएंगे तो इतिहास में, वेद में, पुराण में, पौराणिक कथाओं में, लोकोक्तियों में, कई जगह अलग-अलग घटनाओं में आपको भारत शब्द जो है वह इस्तेमाल में मिलेगा। यदि सबसे पॉपुलर मैं कहूं भारत शब्द का इस्तेमाल, और जहां से हम लोग जो सोच पाते हैं कि भारत शब्द आया होगा उसको लेकर के बात करें तो महाभारत के अनुसार यहां पर शकुंतला और दुष्यंत की चर्चा की गई है। ठीक है, शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र के बारे में, भरत के बारे में यह बताया गया था कि यह एक चक्रवर्ती सम्राट होगा, ये जो कि अश्वमेध यज्ञ करेगा, इसका यश जो है चारों तरफ फैलेगा। ठीक है, तो यहां पर इसके पुत्र का नाम भरत रखा गया। तो इससे भी एक परिकल्पना की गई कि इन्हीं के पुत्र के नाम पर, भरत के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा होगा। ध्यान रखिए, वहीं पर यहां महाभारत शब्द की भी परिकल्पना की गई। ठीक है, अब जब महाभारत में भी भारत आया तो यह तय किया गया, यह माना गया कि यहां भारत शब्द का इस्तेमाल क्यों किया गया, जबकि यहां जो युद्ध था वह एक परिवार के बीच था, एक परिवार की जमीनी विवाद कलह के लिए युद्ध हुआ था, फिर यहां पर भारत शब्द का इस्तेमाल क्यों किया गया, यह भी एक तर्क देते हैं। बहुत सारे जो साहित्यकार हैं, बहुत सारे जो इतिहासकार हैं, उनका यह मानना है चूंकि महाभारत का जो युद्ध हुआ था निश्चित तौर पर वह एक परिवार का युद्ध था, लेकिन उस युद्ध में भारतवर्ष के जितने भी कोने-कोने से राजा थे वह शामिल हुए थे, या तो वो कौरवों के पक्ष से शामिल हुए थे या फिर वह पांडवों के पक्ष से शामिल हुए थे, लेकिन विभिन्न राजा देश भर के विभिन्न कोने से आकर के इस युद्ध में शामिल हुए थे। इसीलिए यहां पर भारत शब्द की परिकल्पना की गई। युद्ध बड़े स्तर पर था, इसीलिए महाभारत शब्द को यहां पर लाया गया। यह एक तरह की बात है, इस पर अनेक तरह का मत है, तो आप इसे समझ सकते हैं। लेकिन शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र, इसको लेकर के बहुत बातें की गई। अच्छा, शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र जो भरत हैं, इसके नाम पर भारत का नाम जो है भारत पड़ता है, तो यह कथा काफी प्रचलित है। अब यह समझ लेते हैं कि यह कथा आखिर क्यों प्रचलित है। यह कथा इसीलिए प्रचलित है क्योंकि कालिदास एक रचनाकार हैं और कालिदास की एक किताब है अभिज्ञान शकुंतलम। अभिज्ञान शकुंतलम जो है अपने आप में बहुत ही उत्कृष्ट पुस्तक है। यदि अभी तक आपने इस पुस्तक को नहीं पढ़ा है तो निश्चित तौर पर समय निकाल के जरूर पढ़ लीजिए। अभिज्ञान शकुंतलम में इसकी चर्चा की गई है, इसी कैरेक्टर को लिया गया है, कालिदास ने इसी कैरेक्टर को लिया है और इस कैरेक्टर के आधार पर अभिज्ञान शकुंतलम लिखा गया है। और वह एक क्या है, प्रेम कथा है। अब प्रेम की बात जहां आ जाए वहां पर इंसान कैसे उसे ना पढ़े, है ना। प्रेम तो ऐसा नाजुक चीज है जहां पर बहुत बड़े-बड़े फिसल गए हैं। तो यहीं पर आकर के पूरा जनमानस फिसला, अभिज्ञान शाकुंतलम पढ़ा और अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे जैसे लोगों ने पढ़ा, वो रचनाएं अलग-अलग हाथों में गई, तो चर्चा बनना शुरू हो गया भरत का। यहीं से ये परिकल्पना आकर के लोगों तक, आम जन तक पहुंचता है। इसके अलावा भी इस नाम के होने के अलग-अलग तर्क दिए जाते हैं। जैसे कि जैन धर्म के अनुसार भी कहा जाता है तो वहां पर कहते हैं कि प्रथम तीर्थकर जो जैन धर्म के थे ऋषभ देव, उनके पुत्र, उनका भी नाम भरत है। तो माना जाता है कि इनके पुत्र के नाम पे भी कहीं न कहीं इस देश का नाम जो है भारत पड़ा होगा। यदि वैदिक ग्रंथों की बात करें तो वैदिक ग्रंथों के अनुसार जो है भरत कबीले के नाम पर देश का नाम भरत पड़ा होगा। भरत एक ऋषि थे और जितने ऋषि थे उनके नाम के आधार पर कबीला तय हुआ था, वेद हमारा यह कहता है, ठीक है। तो उसके आधार पर भी लोग मानते हैं कि इस जगह का नाम भारत पड़ा होगा। इसके अलावा भी तरह-तरह की परिकल्पना की जाती है। मनु से भी जोड़ा जाता है कि मनु जो है वहां पालन पोषण लोगों का करते हैं, तो भरण पोषण, तो भ जो है भरण, भरना, ये शब्द से भारत का उत्पत्ति हुआ होगा, यह भी बहुत लोग कहते हैं। कुछ लोग इस शब्द का इस्तेमाल जो है वह युद्ध के लिए भी करते हैं कि इस जगह पर काफी व्यापक युद्ध हुआ होगा, तो इसलिए भी संभव है कि इसका नाम जो है यहाँ से आकर के भारत पड़ा होगा। तो तरह-तरह की बातें की जाती रही है, लेकिन मुख्य रूप से जो कथा प्रचलित है वह शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र भरत के नाम पर भारत का नाम यह पड़ा होगा, ठीक है। यह डिबेट इतना हम रखते हैं, आगे बढ़ते हैं, इससे आगे चलते हैं। अब यह जो पूरा मुद्दा है उस पर सरकार का क्या मत है यह जानना जरूरी है। यूं तो सरकार ने आधिकारिक तौर पर अभी कुछ नहीं कहा है। सबसे पहले समझने की बात यह है, आधिकारिक तौर पर कहने का मतलब है कि सरकार के तरफ से कोई नोटिफिकेशन आए, प्रेस वार्ता आए, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पर जो है केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर हैं, उन्होंने एक जगह बातचीत में यह कहा है कि देश का नाम बदलने का विचार बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, यह एक तरह का अफवाह है। हालांकि केवल उस मूल नाम को हम याद दिलाना चाहते हैं जो मूल नाम वेदों और ग्रंथों में इस क्षेत्र के लिए इस्तेमाल किया गया है। विपक्ष पर इन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि इससे यह समझ में आता है कि विपक्ष को भारत शब्द से क्या परेशानी हो सकती है। तो यह राजनीतिक मुद्दा है, हमें इसमें नहीं जाना है। फिलहाल हम ये मान के चलते हैं कि सरकार के तरफ से अभी ठोस कोई जानकारी इस पर नहीं आया है। अब यहां से हम चलते हैं जरा कानून के तरफ। हम यहां से चलते हैं न्यायालय के दरवाजे को खटखटाते हैं, इसके बाद हम संविधान को भी टटोलेंगे। देखिए, सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में पहले भी कई याचिकाएं इस संबंध में पहुंच चुका था और लोग कहते थे कि देखिए ऐसा है कि India शब्द को ना जनाब आप कहिए कि इसका प्रयोग नहीं करना है और इसके जगह पर हम भारत शब्द का ही इस्तेमाल करें। तो क्यों? क्योंकि भारत शब्द जो है वह हमें गौरवान्वित महसूस कराता है, ठीक है, और India शब्द जो है यह औपनिवेशिक देन है, तो यह हमारे अंदर कहीं न कहीं हीन भावना को डालता है, इसीलिए इस शब्द का प्रयोग आप बंद करवा दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका को देखा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए संविधान में जो है अनुच्छेद एक पर हम आएंगे, सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद एक को सही से देखा और कहा कि संविधान में India और भारत दोनों ही शब्दों का इस्तेमाल किया गया है और दोनों को इस तरह से इस्तेमाल किया गया है कि दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, यानी कि एक के जगह दूसरे का इस्तेमाल करने की बात की गई है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा, याचिका को खारिज किया, कहा कि देखिए ऐसा है कि इसमें से किसी से भी आप किसी भी शब्द से मतलब देश का नाम आप पुकार सकते हैं। आप जहां India कहना चाहते हैं वहां भारत कह लीजिए, जहां भारत कहना चाहते हैं वहां India कह लीजिए, कोई भी झंझट नहीं है। वैसे भी अगर भारत के नाम की बात करें तो कई सारे नाम भारत के लिए कहा जाता है। इस जगह को जम्मू द्वीप भी कहा जाता है, आर्यावर्त भी कहा गया, भारतवर्ष भी कहा गया, भारत भी कहा गया, India भी कहा गया, हिंदुस्तान भी कहा गया। तो कई नामों से इस जगह को पुकारा जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि इस मुद्दे को यहीं पे दबा दिया जाए, लेकिन कहते हैं ना कि कोशिश करने से हमेशा सफलता नहीं मिलता है। कुछ लोग हैं जो मुद्दे को निश्चित तौर से उभारना चाहते हैं और वो फिर से याचिका लगातार इस चीज़ को देते रहे। यहाँ पर अब सरकार ने ही जब यह मत उठा लिया है, देखिए कई सामाजिक संगठन भी लगातार इस बात को कहते रहे हैं कि India शब्द का प्रयोग बंद होना चाहिए, भारत शब्द का इस्तेमाल होना चाहिए देश के नाम के लिए। लेकिन संविधान को जब हम टटोलते हैं तो संविधान का प्रावधान क्या कहता है उसको देखिए। सबसे पहले अनुच्छेद एक के तरफ चलते हैं। अनुच्छेद एक कहता है कि भारत जिसे India कहा जाए, देखिए यहाँ कहा गया, ये जो सेंटेंस है आजकल आपको काफी चर्चा में मिल रहा होगा। संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद एक के अंतर्गत यह कहा गया है और क्या है शब्द, India that is भारत, ठीक है, यहां पर यही कहा गया भारत जिसे India कहा जाएगा, जो क्या होगा, राज्यों का संघ होगा, ठीक है, एक संघ है लेकिन वह किसका संघ है, राज्यों का, विभिन्न राज्यों से मिला हुआ एक संघ है। संविधान के केवल अनुच्छेद एक में ही देश के नाम को लेकर के चर्चा मिलती है, यह अनुच्छेद एक कहता है। यहां पर यह समझना है कि संविधान जो है इसमें भारत और India दोनों नाम का उल्लेख किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने यही से पकड़ा इस चीज को और कहा कि देखिए चूंकि संविधान दोनों ही शब्द का इस्तेमाल करता है, इसीलिए इसके इस्तेमाल में चाहे वो भारत कहिए चाहे वो India कहिए, कोई भी तकलीफ नहीं है, दिक्कत नहीं है, आप जो भी शब्द इस्तेमाल करना चाहें अपने सुविधा के आधार पर कर लें। लेकिन मामला फिलहाल तो यहाँ रुकता हुआ नहीं नजर आ रहा है। अब जरा हम समझते हैं कि आगे की राह क्या हो सकता है, कहां तक ये मुद्दा पहुंच सकता है, इसे हम देखते हैं। देखिए यदि सरकार जो है इस मुद्दे पर आ ही जाए कि नहीं मुझे देश का नाम बदलना है, यह सरकार के मन में आ जाए तो फिर क्या होगा। देखिए यदि सरकार यहां आ जाए कि मुझे देश का नाम बदल करके केवल भारत करना है, यहां शब्द पर ध्यान दीजिए, केवल भारत ही कर देना है, यदि भारत करना है आधिकारिक तौर पर तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर यह मत समझिए कि यहाँ पर संविधान वगैरह कोई परिवर्तन करने का जरूरत पड़ेगा यदि भारत करने का है। देखिए हिंदी में भारत ही लिखते हैं हम लोग, ठीक है, और जहां भारत इंग्लिश में लिखना होता है लोग India लिख देते हैं। हालांकि समझ लीजिए ये भारत का इंग्लिश ट्रांसलेशन India नहीं है, ठीक है, दो अलग-अलग शब्द हैं, लेकिन हिंदी के क्या भारत और इंग्लिश में जहां जरूरत पड़ता है लोग India लिखते आए हैं। तो यहां पर भारत पहले से ही इस्तेमाल होता रहा है। हम लिखते हैं भारत का प्रधानमंत्री, भारत का राजपत्र वगैरह जारी होता है, तो ये आधिकारिक तौर पर जब भी हिंदी भाषा का इस्तेमाल होता है तो भारत ऑलरेडी लिखा जाता है, तो अलग से कहीं डालने की जरूरत नहीं है, हमारे संविधान में यह वर्णित है। लेकिन अब समस्या फिर क्यों आएगा, फिर क्यों कहा जा रहा है विधि विशेषज्ञों के द्वारा कि संविधान परिवर्तन करने की जरूरत पड़ेगा? क्यों? क्योंकि यहां यदि केवल शब्द आप जोड़ देते हैं, आप भारत इस्तेमाल करते हैं और भारत के शब्द में क्या कहते हैं कि नहीं India नहीं होगा, इसे हम हटा देंगे, केवल भारत शब्द का इस्तेमाल करेंगे, तब आपको संविधान में व्यापक रूप से परिवर्तन करना पड़ेगा और अनुच्छेद एक में भी परिवर्तन करना पड़ेगा। तो यह जो है संविधान संशोधन के दरकार को दिखाता है। और संविधान संशोधन कैसे होगा? तो यदि आप अनुच्छेद एक में संशोधन करते हैं तो संसद के दोनों सदनों में विशेष बहुमत से इसे पास कराना होगा। विशेष बहुमत कहने का तात्पर्य है कि दो तिहाई जो लोग हैं, जो संसद सदस्य हैं, वह इसके पक्ष में मत करें। और अगर इसे सुप्रीम कोर्ट जो है वह बेसिक स्ट्रक्चर के तहत विचार कर लेती है, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती केस में स्पष्ट रूप से कहा है कि आप संविधान में परिवर्तन कीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं विधायिका के कामकाज में हस्तक्षेप नहीं कर रहा हूं। न्यायिक सक्रियता को वहां सुप्रीम कोर्ट ने काटा और कहा कि हम अपना काम कर रहे हैं, और अपना काम क्या कर रहे हैं, तो मेरा यह कर्तव्य है, मुझे संविधान के द्वारा ही यह दायित्व दिया गया है कि मैं संविधान की व्याख्या करूं। तो यदि आप इस तरह के कानून बनाते हैं, इस तरह के विधेयक लाते हैं जो कहीं ना कहीं बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ हो, तो सुप्रीम कोर्ट उसकी रिव्यू करेगी और उस कानून को हम रद्द कर देंगे। यह सुप्रीम कोर्ट कही है। तो इन्होंने कहा सरकार ने कि आप ये बता दीजिए जनाब कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये अभी हम नहीं बताएंगे, ये हमारे समय समय के फैसलों से तय होगा, हम जो भी मुद्दा आएगा उसके हिसाब से देखेंगे कि क्या बेसिक स्ट्रक्चर है। और यहां पर जब नाम परिवर्तन करने की बात आएगी तो मान के चलिए यह याचिका सुप्रीम कोर्ट में पहुंचेगा और सुप्रीम कोर्ट सबसे पहले यही देखना इसे पसंद करेगी कि क्या यह बेसिक स्ट्रक्चर के साथ छेड़छाड़ है भी या नहीं। तो यहां पर यदि बेसिक स्ट्रक्चर के साथ छेड़छाड़ होगा तो निश्चित तौर पर यदि इस मुद्दे पर विशेष बहुमत होता है, कोई कानून लाया जाता है, तो सुप्रीम कोर्ट इसे रद्द करने से बिल्कुल भी परहेज करती हुई नहीं नजर आएगी। तो रास्ता फिर क्या निकलेगा कि संसद को विशेष बहुमत के साथ तो पास कराना ही होगा। इसके अलावा भारत के जो आधे राज्य हैं, राज्यों की जितनी संख्या है उसमें से जो आधे राज्य हैं उनको भी इस बिल को साधारण बहुमत से पास कराना पड़ेगा। साधारण बहुमत कहने का यहाँ पर तात्पर्य है, जैसे विशेष बहुमत में क्या हुआ, दो तिहाई जो है वो पक्ष में मत होना चाहिए, और साधारण बहुमत कहने का अर्थ है कि राज्यों में जब ये होगा विधानसभाओं में, तो जितने भी सदस्य उपस्थित हैं उनमें से आधे से एक अधिक जो है वह पक्ष में वोट आ जाता है, तो वह साधारण बहुमत हो गया। तो यह सारा मुद्दा होगा। निश्चित तौर पर फिर से मैं कह दूं, सुप्रीम कोर्ट बेसिक स्ट्रक्चर पर यदि आज का अब विधेयक बनता है और फिर याचिका जाता है तो सुप्रीम कोर्ट इसे जरूर देखेगी। तो फिर से कहीं ना कहीं आप बेसिक स्ट्रक्चर को ढंग से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर अनुच्छेद एक आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है। अनुच्छेद एक के अलावा मैं आपके लिए यहाँ होमवर्क देना चाहूंगा। यहाँ पर अनुच्छेद एक तो मैंने बता भी दिया, लेकिन एक, दो, तीन, चार इन सभी को थोड़ा सा पढ़ लीजिए क्योंकि यह आपके लिए अब जरूरी हो जाएगा। चलिए अब इस मुद्दे पर देखते हैं कि जैसे हम अभी चर्चा कर रहे हैं कि क्या भारत का नाम जो है वह बदल सकता है, केवल भारत ही रह सकता है India हटके। तो यहाँ पर अब हम देखेंगे कि अन्य कौन-कौन से देश हैं जिन्होंने समय-समय पर अपने देश का नाम बदला हो। देखिए जैसे हाल ही में तुर्की ने अपने देश का नाम बदल के तुर्किये कर लिया, हॉलैंड ने नीदरलैंड किया था, चेक गणराज्य ने चेकिया किया था, हमारा पड़ोसी देश है बर्मा, उसने नाम बदल के म्यांमार कर लिया था, और सिलोन जिसे अब हम श्रीलंका कहते हैं, और कंपूचिया जिसे अब हम कंबोडिया कहते हैं, ये सब हमारे पड़ोसी राष्ट्र हैं। और स्वाजीलैंड से इस्तवानिया किया गया था, मैसेडोनिया गणराज्य से उत्तरी मैसेडोनिया गणराज्य किया गया था। और भी कई कंट्री हैं जिसके नाम में समय-समय पर परिवर्तन होता रहा है, तो यह कोई नई बात नहीं होगा। और यहाँ अगर India या भारत देखें तो ये दोनों नाम तो पहले से ही प्रयोग किए जाते रहे हैं, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। अभी भी आप भारत कहते ही हैं, हम भारत माता की जय कहते ही हैं, और हम ये कहते हैं कि हम सब भारतवासी हैं, तो इसमें कोई समस्या फिलहाल नजर नहीं आ रहा है। यहाँ पर एक चीज और इंटरेस्टिंग देखिए, यदि अगर India शब्द को हटाते हैं और भारत शब्द इस्तेमाल में लाते हैं तो हमारे बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जिसके नाम में India वर्ड जुड़ा हुआ, जैसे कि आईआईटी। अब आईआईटी का पहला जो आई है वो क्या है, इंडियन, है ना, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो फिर अगर आई India वर्ड ही खत्म हो जाता है तो फिर India के जगह पे हम भारत लिखते हैं तो उसके लिए बी शब्द इस्तेमाल होगा, तो फिर इसे बीआईटी करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे आरबीआई क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ India. यदि India खत्म हो जाता है, भारत आता है, तो यहां पर बी करना होगा, फिर क्या आएगा, आर बी बी, ये शब्द इस्तेमाल में आएगा। तो जहां जहां पे भी इस तरह की चीजें हैं, बीसीसीआई वहां भी India है। अब यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे इंडियन रेलवे में आप देख सकते हैं, आईआरसीटीसी का जो वेबसाइट है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, गिनती कितनी कराई जाए उन सबों में कुछ ना कुछ परिवर्तन करना पड़ेगा। बहुत सारी तो ऐसी पार्टी है जिनका नाम ही जो है वह India से शुरू होता है। उसके अलावा देखेंगे क्या ये पहली बार बहुत सारी कंपनी है जो ऑलरेडी भारत शब्द का इस्तेमाल कर रही है। पतंजलि बाबा रामदेव की जो है एक उनके दिशा निर्देश में चलने वाली एक संस्था है, कंपनी है। अब इसके जो प्रोडक्ट बनते हैं, जैसे कि प्रोडक्ट बनता है तो किसके द्वारा वह निर्मित किया जाता है, उस क्षेत्र का नाम लिखा जाता है, उस देश का नाम लिखा जाता है, तो उसमें अगर आप देखेंगे जगह-जगह लिखा रहेगा मेड इन India, यदि वह India में बनता है, मेड इन India. लेकिन पतंजलि क्या करती है, वह India शब्द का इस्तेमाल नहीं करती है, वह पहले से ही क्या करती रही है, मेड इन भारत लिखती रही है। ऐसे बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो मेड इन भारत का इस्तेमाल करती रही है। तो यह परिकल्पना जो है, पतंजलि क्यों ऐसा करती है? पतंजलि भी कहीं न कहीं से वेद पुराण से जाकर के जोड़ती है। भारत की जो पौराणिक गौरवान्वित करने वाली, महिमा मंडित करने वाली भारतीय जनमानस को जो विचारधारा है, उससे जाकर के यह नाम, यह शब्द जो है भारत जुड़ जाता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बाकी और कोई किसी को ना आपत्ति है और ना ही इसके प्रयोग से कोई परहेज है। चलिए इस टॉपिक पर एक संभावित प्रश्न है, उसे सबसे पहले देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ पर आप ये विचार करें तो तुरंत विचार नहीं करने लग जाना है, यहाँ देखना है कि कितने सही हैं। जैसे गब्बर सिंह पूछता है ना कितने आदमी थे, तो यहाँ पर कितने सही हैं। UPSC का जो नया विकल्प है उसके आधार पर विकल्प दिया गया है, इसलिए आपको सही से स्टेटमेंट पढ़ना पड़ेगा। यह स्टेटमेंट यह देखना पड़ेगा कि जो सही है उसको काउंट करना पड़ेगा कि कितना स्टेटमेंट सही है, उसके आधार पर आपको विकल्प देना पड़ेगा। चलिए पहला क्या कहता है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक संघ का नाम और राज्य क्षेत्र से संबंधित है। आपको देखना है कि यह स्टेटमेंट सही है या गलत है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना से संबंधित है जो भारत संघ का हिस्सा नहीं है। ठीक है, इसको अगर मान लीजिए कभी बलूचिस्तान जो है वो भारत का हिस्सा बन जाए तो किस अनुच्छेद के तहत वो भारत संघ के साथ जुड़ेगा, तो ये सब आपको देखना है, थोड़ा सा पढ़ना है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन केंद्र शासित प्रदेशों सहित मौजूदा राज्यों के गठन या परिवर्तन का प्रावधान करता है। यह तीनों स्टेटमेंट देख के आपको यह तय करना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। जो सही होगा उसको काउंट करना है, एक दो तीन कितने सही हैं, उसके आधार पर विकल्प दिया गया है, उस विकल्प का चयन करके जैसा कि अभी तक आप कमेंट बॉक्स में लिखते रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में इसे भी आपको लिख देना है। आप में से अधिकांशतः लोग जो है वो बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं, सही जवाब दे रहे हैं। इस बार के वीडियो में मैंने एक काम किया है, इस बार के लेक्चर में, कि जवाब जो है इस लेक्चर में तो है लेकिन थोड़ा सा अलग से आपको पढ़ना पड़ेगा। तो आप गूगल कीजिएगा, अपना क्लास नोट्स पढ़िएगा, ताकि हम चाहते हैं कि आप मेहनत थोड़ा सा अपने तरफ से भी कर लें। ठीक है, तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you.